हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है जानकी। janaki ki rasoi में आपका स्वागत है। तो आज हम बनाएँगे bachi hui roti ka bahut ही टेस्टी नाश्ता। तो यहाँ पे मैंने ली है ये चार रोटी, ये रात को मैंने बनाई थी, वो बच गई थी। इस रोटी को हम छोटे टुकड़ों में कट कर लेंगे। तो रोटी के टुकड़े कर लिए हैं हमने। अब हम गैस को ऑन करेंगे और एक कढ़ाई रखेंगे। अब इसमें दो चम्मच जितना oil डाल देंगे। यहाँ पे मैंने आधी चम्मच Lal mirch powder, आधी चम्मच Haldi powder, आधी चम्मच dhaniya powder लिया है। oil थोड़ा गर्म हो चुका है। अब इसमें राई डाल देंगे, थोड़ा जीरा डालेंगे और चुटकी भर के हींग डाल देंगे। अब इसमें मसाले डाल देंगे और मिक्स करेंगे। रोटी डाल देंगे और अच्छे से मिक्स करेंगे। गैस की फ्लेम को हम धीमे रखेंगे और अच्छे से मिक्स करते जाएँगे। नमक नहीं डालना है, रोटी में नमक था इसलिए अच्छे से मिक्स करना है। अब इसमें डाल देंगे एक चम्मच भर के chini और मिक्स करेंगे। रोटी थोड़ी क्रिस्पी होने तक हम अच्छे से चलाते रहेंगे। अब हम गैस को बंद कर देंगे। यहाँ पे मैंने एक बाउल लिया है, इसमें रोटी से बना हुआ नाश्ता हम डालेंगे। तो देखिए, बहुत ही टेस्टी नाश्ता बनकर तैयार हो गया है।